आयुरुवेद में किसी भी रोग को जर से खत्म करने के लिए शरीर को पूरी तरह डिटॉक्स करने के लिए अनिवार ये बताया गया है यदि किसी प्रकार की कोई भी परिशानी ना भी हो तब पर भी यदि आप इसे करते हैं तो भविश्य में कोई भी रोग होने की संभावना ही नहीं रहती और सरीर हमेशा तरो ताजा बना रहता है जब हम सरीर को पूरी तरह से डिटॉक्स कर देते हैं तो चहरे पे एक नई चमक पैदा होती है कुछ भी खाया पिया शरीर में लगता है साथ ही साथ इसे करने से एजिंग का अत्यदिक एफेक्ट भी खत्म हो जाता है वो इसके साथ ही बोडी के इम्मिनिटी पावर को ये जबरतस तरीके से बूश्ट कर देता है इतने बेमिसाल फाइदे होने के कारण आए जानते हैं इसे कैसे करने चाहिए दोस्तों शरीर को डिटॉक्स करने की सबसे कारण विदी वा नमबर वन है ओयल पुलिंग जिसे आई विद में गंडूश क्रिया कहते हैं कहते हैं कि इसे करने से 50 प्रकार की बीमारियों से आसानी से बचा जा सकता है तो इसे कैसे करना है ये जानते हैं इसे करने के लिए आप किसी भी तेल को ले सकते हो चाहे वो सर्सों का हो या फिर नारियल का तेल आप किसी भी तेल को एक से दो चमच तेल मुह में रह करके आपको चारों तरफ घुमाना है और पांच मिनट बाद इसे थूक देना है आप ठोकने के बाद खुद देखोगे कि इसे के साथ कितनी गंदगी बाहर निकलती है इसे करने के लिए सरसों के तेल को पैर के तल्वों पर 5 मिनिर तक कम से कम मसाज करना है आप कभी भी कर सकते हो वैसे रात्री को सोने से पहले करना अधिक लाफदायक बताया गया है इसे करने से कबस की समस्चा क्या होती है वो आप भूल जाओगे इसे करने के लिए सबा लीटर पानी सुबह सुबह उठते ही आपको पी लेना है इसे पीते ही आपके आदों की सफाई बहुत ही अच्छे तरीके से हो जाएगी दोस्तों प्रते दिन 20-25 मिनट तीवर व्यायाम करके सरीर से पसीना निकालने मातर से अनेकों बिमारियों से आप बच सकते हैं इसे करने मातर से चहरे पर चमक बढ़ेगी वह भूख कराके की लगेगी अब सबसे आखरी वह सबसे महतफून आयरुवेदी गौस थी मुलेठी जिसे आयरुवेद में बिलर प्यूरिफायर भी बताया गया है और साथी साथ इसे लैक्जेटिव भी कहा गया है तो इसे कैसे लेना है तो रात्री को सोते समय अगर आप इसे लें तो आप एक से दू चमस मुलेठी के चूरन को पानी या दूर्थ के साथ लेते हैं तो इसके सेवन से आप खून को पूड़ी तरीके से सुद्ध कर पाएंगे और पेट की सफाई भी इसे प्रॉपर तरीक से हो जाई की दोस्तों अगर दी गई जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और फिर मिलते हैं किसी अगले जानकारी के साथ सब तक के लिए धन्यवाद